गुड मॉर्निंग स्टूडेंट जैसे कि कल के क्लास में मैंने आपसे कहा था कि आप दो बैलों की कथा इसे पढ़ लीजिएगा। दो बैलों की कथा, गद्य साहित्य। इसके लेखक है मुंशी प्रेमचंद्र। हिंदी साहित्य में उपन्यास सम्राट के नाम से मशहूर प्रेमचंद का जन्म वाराणसी के निकट लम्ही नामक स्थान पर 1880 ईस्वी में हुआ था। उनके पिता का नाम अजायब राय तथा माता का नाम आनंदी देवी था। प्रेमचंद ने बचपन का, प्रेमचंद के बचपन का नाम धनपत राय था। प्रेमचंद हिंदी साहित्य के सर्वश्रेष्ठ कहानीकार माने जाते हैं। उन्होंने लगभग 300 से अधिक कहानियाँ तथा 11 उपन्यास लिखे हैं। अब प्रेम, दो बैलों की कथा में पाठ का सार आपको बताना चाहूँगी मैं। दो बैलों की कथा की गणना प्रेमचंद्र की श्रेष्ठ कहानियों में की जाती है। इस कहानी के माध्यम से लेखक ने कृषक समाज और पशुओं के भावात्मक संबंध का वर्णन किया है। उन उन, उसके हीरा और मोती नामक दो बैल सीधे साधे भारतीयों के प्रतीक है, जो आज़ादी के लिए बार बार संघर्ष करते हैं और अंत में उसे पा ही लेते हैं। इस तरह परोक्ष रूप से यह कहानी आज़ादी के आंदोलन की भावना से जुड़ी हुई है। इस कहानी के कई भागों में ये दिया गया है। पहला भाग जो मैं इस प्रकार से आपको समझाना चाहती हूँ। जानवरों में गधे को सबसे बुद्धिहीन प्राणी माना जाता है। यह का, इसका कारण उसका सीधापन है और सह, सहनशीलता उसके यही गुण उसे ऋषि मुनियों से श्रेष्ठ में ला देता है और उसके लिए लाभ, हानि, सुख, दुख सब कुछ बराबर है। सीधेपन और सहनशीलता के कारण भारतीयों में को अफ्रीका और अमेरिका में असभ्य और बुद्धिहीन समझा जाता है। गधे से कुछ कम सीधापन उनका भाई भी है, जिसे हम बैल के नाम से जाना जाता है, परंतु यह कभी-कभी अड़कर अपना असंतोष भी प्रकट कर देता है। इसी कारण इसका स्थान गधे से कुछ ऊपर है।